ओम शांति। आज 17 फरवरी 2023। आज की साकार मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं खुशी का। खुश रहना हर कोई चाहता है। खुशी हमारी आंतरिक स्थिति है और सबसे बड़ी खुशी हमें संगम युग पर प्राप्त हुई है। परम पिता परमात्मा के हम बच्चे बने हैं, तो खुशी का पारावार नहीं रहना चाहिए। बेहद खुशी परम पिता परमात्मा के बच्चे बनने की होनी चाहिए। उससे जो नॉलेज मिली है, ये भी वंडरफुल नॉलेज, वो भी हमें खुशी प्राप्त कराती है। तो ऐसी खुशी जो सदा बनी रहे। अगर मनन चिंतन विचार सागर मंथन हमारे संकल्पों के अंदर ज्ञान और परमात्मा की याद बसी रहेगी तो सारे संसार की आत्मा ने जिसको एक झलक भी पाली, साक्षात्कार के अंदर देख भी लिया, तो उसने पूरी इस दुनिया से अपने आप को डिस्कनेक्ट करके उस परमात्मा की राह पर चल पड़े। कितने ही भक्त आत्माएं, कितने ही राजाएं, ऐसे कई भक्त शिरोमणि हुए जिन्होंने अपना राजपाट भी छोड़ दिया, उस परमात्मा की एक झलक पाते, साक्षात्कार में उसका दीदार किया, उसकी लगन में मगन हो गए। और कई तपस्वियों ने तपस्या की उसकी एक झलक पाने के लिए। सैकड़ों वर्ष तक उन्होंने तपस्याएं की, गुफाओं में बैठकर, बर्फीली चोटियों में, है ना, जंगलों में जाके तपस्या की कि हमें परमात्मा का दीदार हो जाए। और ऐसे सर्वशक्तिमान परमपिता परमात्मा उन्होंने आकर संगम पर हमें अपना बच्चा बनाया। तो कितनी खुशी की बात है। वो हमें हमारा बुद्धि रूपी नेत्र खोलते हैं, ज्ञान और योग से हमारे आँख की ऑपरेशन करते हैं, हमें तीसरा नेत्र देते हैं। कई बच्चे होते हैं जिनकी आँख के ऑपरेशन सक्सेसफुल हो जाती है और उनका पुरुषार्थ तीव्र गति से आगे बढ़ने लगता है, क्योंकि उस ज्ञान के तीसरे नेत्र से परमात्मा को सही रीति पहचान लेते हैं, तो उनकी पुरुषार्थ की गति बढ़ जाती है। कईयों का ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं होता है, जिस कारण से माया के तूफानों में घिर जाते हैं। इसीलिए अटेंशन देना है ज्ञान और योग पर, क्योंकि ज्ञान और योग ही हमारे तीसरे नेत्र को खुला रखता है। जैसे ऑपरेशन आँख का करते हैं तो एनेस्थीसिया दिया जाता है, तब बाकी सारी जगह को सुन्न करके ऑपरेशन करके आँख को ठीक किया जाता है। इसी तरह से ना जब हम ज्ञान और योग करते हैं तो बाहर की सब बातों से अपने को डिस्कनेक्ट कर बिल्कुल एकाग्रचित होकर एक रस अवस्था में आत्मस्वरूप में स्थित होकर के परमात्मा के ज्ञान को आत्मसात करें। जितना अच्छी तरह से ज्ञान को समझेंगे उसकी डेप्थ में जाएंगे, हम उतना अच्छे उसे प्रयोग में ला सकेंगे और योग की शक्ति को भी बढ़ा सकेंगे। तो ऐसी अवस्था जब हमारी होगी तो हमें प्राप्तियां होती है और वो प्राप्तियां हमारी खुशी को बढ़ाती है। तो ऐसी हर एक ज्ञान की पॉइंट का मनन चिंतन कर उसे कर्म में लाकर योग की शक्ति जमा करके अपने जीवन में हर पल खुशी बढ़ाएं। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।